हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए एक कविता लेकर आई हूँ, जिसका शीर्षक है कागज़ की नाव। कागज़ की नाव से आप लोग समझ रहे होंगे, है ना? कागज़ की नाव आप लोग बनाते भी होंगे। यहाँ उसी नाव की बात की जा रही है। इस कविता में कवि ने अपने बचपन के उन दिनों की कल्पना की है, जब वे छोटे थे, बच्चे थे और अपने साथियों के साथ, अपने भाई बहनों के साथ वो बारिश के पानी से खेलते होंगे और पानी में कागज़ की नाव बनाकर तैराते होंगे, है ना? हर बच्चे ऐसा किया करता है। आप लोगों ने भी शायद किया होगा। आप लोगों को भी कागज़ की नाव बनानी आती होगी। आप लोगों ने भी नाव बनाकर पानी में तैराया होगा, है ना? तो यहाँ उसी की बात की जा रही है। और कब ऐसा होता है, कब हम ऐसा करते हैं? जब हमारे आसपास पानी जमा हो जाता है। और पानी कब जमा होता है? जब बारिश होती है, यानी बरसात के मौसम में जब बारिश होती है, उस समय चारों तरफ यहाँ वहाँ छोटे गड्ढों में पानी भर जाता है और तब जाकर ये मौका मिलता है। उस समय बच्चे क्या करते हैं, कागज़ की नाव बनाकर खेलते हैं, पानी में उछल कूद करते हैं, है ना? ऐसा करना उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है। तो आइए हम लोग भी इस मनोरंजक कविता का अध्ययन करते हैं, आनंद उठाते हैं। तो इसमें बताया गया है, इठलाती बल खाती देखो जलधार चली, इठलाती बल खाती देखो जलधार चली, कागज की नाव चली, पानी के पांव चली, लहर लहर दौड़ रही, शहर चली गांव चली, छोड़ छोड़ नदिया को सागर के पास चली। इसमें आप देख रहे हैं फर्स्ट स्टांजा में कहा जा रहा है क्या कि जल की धारा इठलाती हुई, बल खाती हुई बढ़ती जा रही है। इठलाना मीन्स गर्व करना, खुश होना, है ना? वो खुश होकर आगे बढ़ती जा रही है और कागज की नाव भी उसी के साथ साथ पानी के पाँव से चलती जा रही है। पानी के पाँव से क्यों? क्योंकि आप जानते हैं यह इसलिए ऐसा कहा जा रहा है क्योंकि नाव के पाँव तो नहीं होते, तो वो कैसे चलती है? वो पानी के सहारे ही आगे बढ़ती जाती है।
पानी की लहरें गांव, शहर होती हुई सबको छोड़ छाड़ कर समुद्र के पास जाकर मिल जाती हैं, है ना? आप लोग जानते हैं कि नदियाँ कहाँ जाकर मिलती हैं? वो सभी समुद्र में जाकर ही मिलती हैं। ओके, फिर नेक्स्ट देखिए, फूल भरी नैया है, बहती पुरवैया है, बच्चे सब बोल रहे हैया है हैया है। भैया तट छोड़ छोड़ नैया मझधार चले। इसमें बताया जा रहा है कि बच्चों ने जो नाव बनाया है उस नाव में उन्होंने फूल रखा है। फूल क्यों रखा है? उन्होंने नाव में फूल क्यों रखा है? तो यहाँ बताया गया है, आप लोगों ने भी कहानी सुनी होगी, बहुत सारी कहानियाँ बचपन में बच्चों को सुनाई जाती हैं, जिसमें से एक बहुत ही प्रसिद्ध कहानी होती है किसकी? परियों की कहानी, है ना? तो बच्चों ने क्या किया है, उन्हें खुश करने के लिए नाव में फूल रखा है। पुरवैया हवा बह रही है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है, बच्चे सभी हैया हैया करके बोल रहे हैं, शोर मचा रहे हैं। और बच्ची कहती है कि भैया अब तट छोड़ छोड़ करके, यानी अब अलग हट जाओ, नैया मझधार चली गई है, यानी न, नदी की बीच की धारा में पहुंच गई है, नदी के बीचों बीच पहुंच गई है, इसलिए अब किनारे से हट जाओ। नाव नए देश चली, लेकर संदेश चली, थिरक थिरक नाच नाच परियों के देश चली, सबकी तो डूब गई मेरी उस पार चली। बच्चे कह रहे हैं, कुछ बच्चे जो वहाँ पे हैं सबने नाव बनाया है और नाव में उन्होंने फूल रखा है। फूलों के माध्यम से उन्होंने परियों को एक संदेश भेजा है। परियों को क्यों? क्योंकि आपने भी परियों की कहानी सुनी होगी और ऐसा आप लोगों ने भी सुना होगा कि परी हमारी सारी विशेष पूरी कर सकती है और बच्चों की चाह होती है कि वो परियों से मिलें, ताकि वो जो कुछ भी उनकी इच्छा है वो परियों के सामने रख सकें, है ना, और परियां उनकी सारी इच्छाएं पूरी कर दें। तो इसलिए बच्चों ने क्या किया है, परियों के नाम एक संदेश भेजा है। कुछ बच्चों की नाव तो डूब जाती है, लेकिन कुछ की नाव आगे बढ़ती जाती है। ये देखकर बच्चों को अत्यंत ही प्रसन्नता होती है, सभी बहुत खुश हैं। इठलाती बलखाती देखो जलधार चली, कागज की नाव चली, कागज की नाव चली। इस तरह इठलाती बलखाती हुई जलधारा आगे बढ़ती चली जाती है और उसके साथ साथ कागज़ की नाव भी बढ़ती जा रही है। बच्चे बहुत ही खुश हो जाते हैं, है ना? ओके, आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। यहाँ आप लोग देख रहे हैं मौखिक से फर्स्ट है, जलधारा इठला रही है और बल खा रही है। कवि ऐसा क्यों कह रहे हैं? कवि ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जलधारा जो होती है वो पूर्णतः स्वतंत्र होती है, उसे कोई रोक नहीं सकता। वो अपना रास्ता स्वयं बनाती हुई आगे बढ़ती चली जाती है, है ना? इसलिए कवि ऐसा कह रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, नदी किससे जाकर मिलती है? नदी किससे जाकर मिलती है? नदी समुद्र से जाकर मिल जाती है, है ना? फिर लिखित से आप देख लीजिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, नाव शहर और गांव कैसे जाएगी? नाव कैसे जाएगी? नाव के तो पाँव नहीं होते, तो कैसे जाएगी? नाव जलधारा के साथ बहती हुई शहर और गांव जाएगी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाव कहाँ थिरक रही है? नाव पानी में थिरक रही है, है ना? ये तो इजी है। फिर नेक्स्ट है, आप क्या संदेश लिखकर अपनी नाव में रखना चाहेंगे? लिखिए। तो आप क्या संदेश लिखना चाहेंगे? तो आप यहाँ लिख सकते हैं कि हम परियों के नाम एक संदेश लिखकर नाव में रखना चाहेंगे, क्योंकि परियां हमारी इच्छाएं पूरी कर सकती हैं। हम जो चाहें वो उनसे मांग सकते हैं, इसलिए परियों से मिलने की इच्छा हम क्या करेंगे, एक संदेश के माध्यम से लिखकर वहाँ नाव में रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, नीचे लिखे कथन को सही वाक्यांश से जोड़कर लिखिए। यहाँ देखिए कहा जा रहा है कि नाव पानी के पाँवों से चल रही है, क्यों? क्योंकि आपको यहाँ बताना है। अब क्या आपको सटीक लगता है? यहाँ तीन ऑप्शन दिया गया है। नाव के पाँव नहीं होते हैं, या तो ये सही है, नाव के पाँव नहीं होते, या फिर पानी के पाँव नहीं होते हैं, या फिर नाव पानी के बिना चल नहीं सकती है। तो आपको जो सबसे ज़्यादा सही लग रहा है वो आप लिखेंगे। नाव पानी के पाँवों से चल रही है क्योंकि नाव के पाँव नहीं होते हैं, नाव के पाँव नहीं होते, इसलिए उसे पानी की मदद लेनी पड़ती है, पानी के सहारे ही वो आगे बढ़ती है, चलती है, है ना? ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, कविता की पंक्तियां पूरी कीजिए। इसमें आप कविता पढ़कर इसे पूरा कर सकते हैं। जैसे कागज, कागज से स्टार्ट इसको किया गया है, तो कागज की नाव चली, पानी के पाँव चली, लहर लहर दौड़ रही, शहर चली गांव चली, छोड़ छोड़ नदिया को सागर के पास चली। इस तरह इसको कंप्लीट करेंगे। फिर नेक्स्ट में है, नेक्स्ट स्टांजा से ये लिया गया है, नाव नए नाव नए देश चली, लेकर संदेश चली, थिरक थिरक नाच नाच परियों के देश चली, सबकी तो डूब गई मेरी उस पार चली। इस तरह ये भी पूरा हो गया। अब आप लोग देख लीजिए भाषा की बात। अब इसमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, इसको आप सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, ए कार की मात्रा वाले मात्रा वाले शब्द आपको कविता से चुनकर लिखना है और उच्चारण करना है। जैसे एक यहाँ दिया गया है नैया, उसी तरह आप कविता में ढूंढेंगे और कौन सा आकार की मात्रा वाले शब्द इस कविता में आए हैं। जैसे हैया, भैया, पुरवैया, है ना, ये सारे शब्द यहाँ आप लिखेंगे और बोलकर पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान शब्दों के जोड़े कविता में से चुनकर लिखिए, यानी एक ही शब्दों का दोबारा प्रयोग जो होता है वैसे शब्द, जैसे लहर लहर। उसी प्रकार कविता में और भी शब्द आए हैं, छोड़ छोड़, थिरक थिरक, नाच नाच, है ना, ये सारे शब्द आप लिखेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शब्द में से अनेक सार्थक शब्द बनाकर लिखिए। जैसे कागज, कागज में से यहाँ एक बना करके दिखाया गया है, बताया गया है। यहाँ आप देखेंगे काग है, काज है, गज है, जग है। उसी तरह मझधार और सागर से भी आपको वर्णों को मिलाकर उससे निकालकर अलग-अलग शब्द बनाना है। जैसे मझधार से हम बनाएंगे क्या, जैसे मझ, धार, ये दो अलग-अलग शब्द हो गए। फिर उसी तरह धाम, फिर मर, इस तरह से ये हो गया। फिर नेक्स्ट है सागर, तो इसमें से क्या क्या निकलेगा, कौन कौन सा शब्द निकलेगा, जैसे साग, सार, रग, गर, ओके। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four में है, दो दो पर्यायवाची शब्द चुनकर लिखिए। यहाँ बॉक्स में आप देख रहे हैं पर्यायवाची शब्द दिया गया है, उसी से आपको शब्द चुनना है। जैसे नदी का पर्यायवाची शब्द लिखना है तो इसमें हम देखेंगे नदी का पर्यायवाची शब्द क्या क्या होगा। नीर है तो नीर नदी का पर्यायवाची शब्द होता है? नहीं होता है, तो यानी ये नहीं होगा। फिर तटिनी है, तटिनी नदी का पर्यायवाची शब्द है, तो यहाँ एक तटिनी लिखेंगे और एक और क्या होगा, सरिता। फिर नेक्स्ट है जल, तो जल का पर्यायवाची शब्द क्या क्या होता है, यहाँ दिया गया है नीर और वारी। फिर उसके बाद फूल का, तो फूल का क्या क्या होगा, कुसुम पुष्प। फिर नाव का नैया, नौका। ओके, फिर question number five, question number five में कह रहा है कि कविता में से क्रिया शब्द चुनकर लिखिए, जैसे बल खाना, फिर देखो। तो ये आप लोग ढूंढ सकते हैं इससे और कौन कौन सी क्रियाएँ इसमें हैं, जैसे चली, दौड़ रही, है ना, उसके बाद बोल रहे, डूब गई, ये सारी क्रियाएँ, पार चली, ये सब आप लोग यहाँ लिखेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे लिखे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए। अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, है ना, जैसे पूर्व की हवा यानी पूर्वैया, जल की धारा जलधारा, पानी के बीच की धारा मझधार, नाव चलाते समय बोला जाने वाला शब्द हैया है, है ना, नाव चलाते समय कौन सा शब्द बोला जाता है? हैया है, हैया है। इसको आप लिखेंगे। ओके, ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे। Okay, thank you.